Priyanka Gandhi Vadra ने कहा, मोदी जी को मेरे भाई से सीखना चाहिए। मेरा भाई कहता है कि मैं देश के लिए गालियां क्या गोलियां भी खाने को तैयार हूं। पीएम लिस्ट बनवाते हैं कि उन्हें इक्यानवे बार गालियां दी गई। इन लोगों ने मेरे परिवार को जितनी गालियां दी, इसकी लिस्ट बनवाए तो पूरी किताब छपवानी पड़ेगी। प्रियंका ने ये बातें रविवार को कर्नाटक के जमखंडी में जनसभा को संबोधित करते हुए कही। उन्होंने कुडाची में रोड शो भी किया। प्रियंका ने कहा, किसी ने प्रधानमंत्री जी के ऑफिस में बैठकर एक लिस्ट बनाई है। वो लिस्ट जनता या किसानों की समस्याओं की नहीं है। इस लिस्ट में ये जानकारी है कि मोदी जी को किसने और कितनी बार गाली दी है। प्रियंका ने कहा कि मोदी जी को दी गई गालियां एक पेज में आ रही है। अगर मेरे परिवार को इन लोगों ने जो गालियां दी है उनकी लिस्ट बनाए तो किताब पर किताब छपवा लेंगे। प्रियंका ने कहा कि मैंने पहला ऐसा पीएम देखा है जो जनता के सामने आकर रोता है कि मुझे गाली दे रहे हैं। पीएम जनता का दुख सुनने के बजाय अपना दुखड़ा उनको सुनाते हैं। मोदी जी को हिम्मत रखनी चाहिए। ये सार्वजनिक जीवन है, सब सहना पड़ता है, हिम्मत रखनी पड़ती है, आगे बढ़ना पड़ता है। अगर आप लोगों की बात सुनेंगे तो बेहतर होगा। खानपुर में जनसभा को संबोधित करते हुए प्रियंका ने आंगनवाड़ी में काम करने वाली महिलाओं के लिए बड़ा वादा किया। उन्होंने कहा कि आंगनवाड़ी की सैलरी पंद्रह हजार, मिनी आंगनवाड़ी की सैलरी दस हजार और आशा कर्मचारियों की सैलरी आठ हजार रुपये की जाएगी। उन्होंने कहा कि आंगनवाड़ी से रिटायरमेंट के बाद तीन लाख और मिनी आंगनवाड़ी से रिटायरमेंट के बाद दो लाख रुपए दिए जाएंगे।